So hey guys welcome to the channel आज हम 4 अलग अलग तरीके से throw bomb बनाएंगे और 4 throw bomb एक दूसरे से हटके होंगे तो चले सबसे पहले roll cap से throw bomb बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम एक roll cap की डबी ले लेंगे और इसमें से roll cap को निकाल देंगे अब इस strip में जो side में extra paper है उसे हम cut कर देंगे कुछी सरीके से next हम एक paper लेंगे और इस roll cap में से हम dotted part को cut कर देंगे जिसमें बारूद होता है तो यहापे मैंने सारे dotted part को cut कर दिया है अब हम इने डबी में ही भर देंगे next हम match trick लेंगे और इसमें से black powder को निकाल देंगे तो यहापे मैंने black powder को निकाल देंगे अब हम paper को fold करेंगे और इसके उपर pencil के help से roll कर देंगे ताकि सारा powder अच्छी से mix हो जाए अब इस black powder को हम डबी में डाल देंगे next हम छोटे छोटे पत्थर लेंगे इन्हें भी हम डबी में डाल देंगे अब हम इन तीनों को अच्छे से mix कर देंगे और डबी को बंद कर देंगे डबी खुलना जाए इसके लिए हम इसके उपर thread लपेट देंगे तो यह पर मैंने धागे को लपेट दिया है और यह लिजे हमारा roll cap का throw bomb बंद करके तयार है इसी तरीके से मैंने और दू बना लिये है तो चले इन्हें टेस्ट करते है तो फ्रेंट्स यह से कि आपने देखा हमारा cracker बहुत ही amazing तरीके से वर्क हुआ बट इसे फोडने के लिए आपको एकदम जोर से इसे फेकना है तब ही यह फटेगा तो फ्रेंट्स यह लिजे हमने roll cap से तो throw bomb बना लिया है अब हम पत्थर से throw bomb बनाएंगे इसके लिए सबसे पहले हम roll cap ले ले लेंगे और इसमें से dotted part को cut कर देंगे कुछ इस सरीके से तो यह पर मैंने सारे dotted part को cut कर दिया है अब हम इने side में रखेंगे नेक्स हम दो पत्थर लेंगे अब एक पत्थर के उपर हम सारे dotted part को रख देंगे और इसके उपर हम दूसरा पत्थर रख देंगे नेक्स हम एक rubber band लेंगे और इन दोनों पत्थरों को हम एक दूसरे के साथ जॉइन कर देंगे कुछ इसी तरीके से हम दूसरी सैट भी रबर से जॉइन कर देंगे So friends ये लीजे एक मीट में हमारा throw bomb बन करके तयार है तो चले इसे टेस्ट कर देए So friends जैसे कि आपने देखा ये throw bomb छोटा पैकेट बड़ा धमा का था अब आप कुछ इसी तरीके से दोनों पत्थर के बीच में roll cap डाल करके इसे फिर से यूज़ कर सकते हो So friends ये लीजे हमारा पत्थर वाला throw bomb तो बन गया है अब हम paper से throw bomb बनाएंगे जो कि कुछ इस तरीके से work करेगा इसके लिए सबसे पहले हम match trick को ले लेंगे और इसके black वाले part को हम cut करके निकाल देंगे कुछ इस तरीके से तो ये पे मैंने एक पूरे match box में से black powder को निकाल दिया है अब हम paper को fold करेंगे और एक pen की help से इस पर roll कर देंगे ताकि सारा powder अच्छे से mix हो जाए अब हम इस powder को side में रखेंगे और next हम match box पर जो striker होता है उसका powder हम निकालेंगे तो ये पर मैंने striker का powder निकाल दिया है अब हम इसे और black powder को अच्छे से mix कर देंगे अब हम छोटे पत्थर लेंगे और इने भी powder में mix कर देंगे next हम एक notebook paper लेंगे और इसमें से एक strip को cut कर देंगे अब इस strip को हम pen की help से roll कर देंगे और glue से चिपका देंगे तो ये हमारी paper की pipe तयार है अब हम waste paper लेंगे और उसका एक ball बना देंगे इस ball को हम paper की pipe के पीछे लगा देंगे और glue से चिपका देंगे अब इस pipe में हम matchstick का powder भर देंगे जो हमने पहले ही बना के रखा था और इसे pack करने के लिए उपर भी paper का ball और glue लगा देंगे तो ये लिजे हमारा throw bomb बन करके तयार है तो चले इसे test करते हैं तो फ्रेंट जैसी के आपने देखा ये वाला throw bomb तो market वाले throw bomb से भी अच्छा था अब लास्ट में हम nut और rubber band से throw bomb बनाएंगे जो कि चारो throw bomb से काफी easy और amazing होगा तो इसके लिए हम सबसे पहले दो nut ले लेंगे आप इससे थोड़े छोटे या बड़े nut भी ले सकते हो अब हम एक rubber band लेंगे और इस rubber band को हम बीच में से cut कर देंगे next हम इस rubber band में दोनों nut को डाल देंगे और एक tight knot बान देंगे कुछ चीज सरीके से knot बानने के बाद हम extra rubber band को cut कर देंगे तो यह हमारा throw bomb कुछ ऐसा दिखेगा next हम एक roll cap लेंगे और इसमें से हम एक dotted part को cut करके निकाल देंगे अब हम इस dotted part को nut के उपर कुछ इस सरीके से रख करके nut को fold कर देंगे ताकि दोनों nut के बीच में roll cap आ जाए और जब हम इसे throw करें तो यह फट जाए तो यह लिजे फ्रेंट्स हमारा throw bomb बन करके तयार है इसी तरीके से मैंने और दो बना करके ready कर ली है तो चले इसे test कर देंगे तो फ्रेंट्स अगर आपको इन चारो throw bomb में से एक भी throw bomb अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग